आज ना मैं आप सभी को आपके पीसी के लिए दो बेस्ट Screen Recording बताने वाला हूँ। यदि आप लोगों के पास Window 10 है तो उसमें तो एक ऑलरेडी Screen Recording दिया जाता है। यदि आप लोगों के पास Window 10 नहीं है तो फिर हमें Screen Recording करने में प्रॉब्लम होती है। तो मैं आप सभी को बताऊंगा कि आपके पीसी के लिए कौन सा Screen Recording बेस्ट रहेगा। तो ये बहुत ही छोटी वीडियो होने वाली है, तो बिना स्किप किए इसे कम्प्लीटली ज़रूर देखें। तो सबसे पहले बात करते हैं Window 10 के लिए। यदि आप लोगों के पास Window 10 है तो आप लोग उसमें कैसे Screen Recording कर सकते हैं। तो जैसा कि आप लोग देख, देख सकते हैं मैं अपने डेस्कटॉप पे आ चुका हूँ। तो उसके लिए आपको क्या करना होगा ना, Screen Recording करने के लिए Window 10 के लिए कोई भी सॉफ्टवेयर को ओपन करना होगा। यदि आप लोग चाहेंगे कि इस तरह से होम स्क्रीन पे ही आपका Screen Recording हो तो वो नहीं हो पाएगा। उसके लिए आपको कोई भी सॉफ्टवेयर ओपन करना होगा, ब्राउजर, वो ब्राउजर के अंदर ही वर्क करेगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं जैसे कि मैंने ये गूगल को ओपन कर लिया। तो उसके लिए आपको क्या करना है, window plus G, window plus G जैसे ही प्रेस करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं एक ऑप्शन यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं एक कैप्चर का भी ऑप्शन दिया गया है, टेक स्क्रीनशॉट। यहाँ पे देख सकते हैं रिकॉर्ड लास्ट थर्टी सेकेंड, यहाँ पे देख सकते हैं स्टार्ट रिकॉर्डिंग, और स्टार्ट रिकॉर्डिंग के लिए यहाँ पे शॉर्टकट भी लिखा गया है। यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ, window plus alt plus R, ये जैसे ही करेंगे आपका रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं एक ऑप्शन दिया गया है turn mic off will recording, इसका भी ऑप्शन दिया गया और इसका शॉर्टकट भी लिखा गया window plus alt plus M. इस तरह से आप लोग कर सकते हैं। और मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पे देख सकते हैं ऑडियो का भी ऑप्शन दिया गया है, यहाँ पे कैप्चर सब का भी ऑप्शन मिलेगा और यहाँ पे परफॉर्मेंस का भी ऑप्शन मिलेगा और यहाँ पे देख सकते हैं सोशल्स का भी ऑप्शन दिया गया है और इनेबल क्लिक थ्रू उसका भी ऑप्शन दिया गया और यहाँ पे सेटिंग का भी एक ऑप्शन दिया गया है जिसके थ्रू आप लोग टैप करके ना थोड़ी बहुत यहाँ पे कस्टमाइज वगैरह भी आप लोग कर सकते हैं। तो फिलहाल मैं आप सभी को बता देता हूँ कि आप लोग इससे Screen Recording कैसे कर सकते हो। तो यहाँ पे देख सकते हैं जैसे ही आप लोग प्रेस यहाँ पे स्टार्ट रिकॉर्डिंग पे क्लिक करेंगे ये आपका स्टार्ट रिकॉर्डिंग हो जाएगा हो जाएगा। या तो फिर जैसे ही आप लोग window plus alt plus R click करेंगे ये आपका रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो जाएगा। तो मैं आपको दिखा देता हूँ, यह हमारा देख सकते हैं रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो चुका है और यहाँ पे माइक का म्यूट का भी ऑप्शन दिया गया है और यहाँ पे ऑन, इस तरह से आप लोग भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं जैसे मैंने रिकॉर्डिंग स्टार्ट किया, तो चलिए फिलहाल इसे ऑफ कर देते हैं और आपको दिखाते हैं। तो ये हमारा क्लिक ये सेव हो गया। ओके, सेव होने के बाद मैं आपको दिखा देता हूँ। तो चलिए आते हैं this PC में। This PC में आने के बाद ना यहाँ पे देख सकते हैं एक वीडियो का ऑप्शन दिया गया है। जैसे आप लोग उसमें टैप करेंगे तो यहाँ पे एक कैप्चर का ऑप्शन आ जाएगा। कैप्चर में आप लोग जैसे ही टैप करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं ये आपका जितने भी Screen Recording करेंगे Window 10 वाला यहाँ पे आप यहाँ पे मिल जाएगा। मैं आपको प्ले करके भी दिखा देता हूँ। तो चलिए प्ले करते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं बहुत ही आसानी से ये हमारा ओपन हो गया है। कोई भी कुछ भी लोगो यहाँ पे नहीं आएगा आप, आपका, जो कि उस टाइम वहाँ आ रहा था, कुछ कोई भी लोगो वगैरह कुछ भी नहीं आएगा। बात करते हैं यदि आप लोगों के पास Window 10 नहीं है तो आप लोग किस तरह से अपने पीसी में Screen Recording कर पाएंगे और कौन सा आपके पीसी के लिए बेस्ट Screen Recording रहेगा। तो उसके लिए आपको क्या करना है ना, गूगल को ओपन करना। ओके, और यहाँ पे आपको सर्च करना है OBS Studio। सबसे आपके पीसी के लिए सबसे बेस्ट और सबसे अच्छा रहेगा और फ्री, कोई भी लोगो वोगो कुछ भी नहीं रहेगा, बहुत ही अच्छा है। मैं आपको दिखा देता हूँ। और जैसे आप टैप करके ओपन करेंगे तो करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं तीन ऑप्शन मिला है। एक विंडो का, यदि आप लोगों के पास विंडो है तो उसके लिए ये आपको डाउनलोड करना होगा, ओएस के लिए ये और लिनक्स के लिए ये। तो फिलहाल जैसे ही विंडो है हमारा, तो विंडो पे जैसे ही टैप करेंगे ये आपका डाउनलोडिंग होना स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पे जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। फिलहाल मैं अभी स्टॉप कर देता हूँ क्योंकि मेरे फ़ोन में ये ऑलरेडी है। तो मैं आपको बता देता हूँ ये ये डाउनलोड होने के बाद ना आपको क्या करना है, कैसे इंस्टॉल करना है। तो इसके लिए आना है सबसे पहले आपको this PC में। This PC में आने के बाद ना यहाँ पे देख सकते हैं ऑप्शन मिल जाएगा यहाँ पे डाउनलोड का। जैसे टैप करेंगे तो यहाँ पे यहाँ पे भी यहीं फर्स्ट में आपको ऑप्शन आ जाएगा OBS Studio, जैसे ही आप लोगों ने इंस्टॉल किया होगा। या तो फिर जैसे ही गूगल में आपका डाउनलोड होगा तो यहाँ पे देख सकते हैं जैसे थ्री डॉट पे आप लोग क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं डाउनलोड का ऑप्शन दिया गया है। डाउनलोड के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं OBS Studio का ऑप्शन आ जाएगा और यहाँ से आप लोग इंस्टॉल कर सकते हैं। तो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो चलिए मैंने कट कर दिया। कट करने के बाद होम स्क्रीन पे आ गया हूँ और मैं आपको बताता देता हूँ कि OBS Studio install करने के बाद यहाँ पे आप लोग OBS Studio हमारे स्क्रीन पे, और जैसे ही आप लोग टैप करेंगे तो बिल्कुल इस तरह के इंटरफेस के साथ ये आपका ओपन होगा। मैं आपको दिखा देता हूँ, ये हमारा ऑलरेडी ओपन है, तो चलिए इसे ओपन कर देते हैं। जैसे ओपन करेंगे बिल्कुल इस तरह के इंटरफेस के साथ आपका ओपन होगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं बहुत सारे आपको ऑप्शन दिए गए हैं, स्टार्ट स्ट्रीमिंग, स्टार्ट रिकॉर्डिंग और स्टॉप रिकॉर्डिंग का, और यहाँ पे देख सकते हैं स्टार्ट वर्चुअल कैमरा और स्टूडियो मोड, और यहाँ पे एक सेटिंग का भी ऑप्शन दिया गया है। तो यहाँ से आप लोग बहुत ही आसानी से स्टार्ट रिकॉर्डिंग वगैरह कर सकते हैं। और यहाँ मैं आपको एक और ज़रूरी बात बता देता हूँ, यहाँ पे एक जैसे ही सेटिंग के ऑप्शन पे आप लोग क्लिक करेंगे ना, तो चलिए क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं जनरल वगैरह का, जनरल दिया गया, जनरल का ऑप्शन है, जिससे कि आप लोग बहुत ही अच्छे तरीके से कस्टमाइज कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं स्ट्रीमिंग, यहाँ पे आप लोग अपने लाइव स्ट्रीमिंग का भी ऑप्शन दिया गया गया और यहाँ पे आउटपुट का भी ऑप्शन है, और यहाँ पे देख सकते हैं ऑडियो, आप लोग अपने अनुसार यहाँ पे ऑडियो को भी कस्टमाइज कर सकते हैं फुल्ली तरीके से, जो कि बहुत ही अच्छी है। और यहाँ पे देख सकते हैं वीडियो, जैसे ही टैप करेंगे तो आप लोग वीडियो की क्वालिटी, वीडियो की साइज, ये सब आप लोग रेशियो वगैरह सब कुछ दिया गया है, आप लोग किस रेशियो में रखना चाहते हैं आप लोग बहुत ही आसानी से रख सकते हैं। और यहाँ पे देख सकते हैं एक हॉट की का ऑप्शन दिया गया है, जैसे हॉट की पे क्लिक करेंगे ना तो यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग शॉर्टकट उसका लिख सकते हैं, जैसे स्टार्ट स्ट्रीमिंग के लिए कौन सा शॉर्टकट की चाहिए, स्टॉप, स्टॉप स्ट्रीमिंग यहाँ पे देख सकते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पे लिखा है स्टार्ट रिकॉर्डिंग के लिए, स्टार्ट रिकॉर्डिंग के लिए मैंने F10 डाल दिया। जैसे मैं F10 करता हूँ ये हमारा रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो जाता है, और स्टॉप रिकॉर्डिंग के लिए भी मैंने F10, और जैसे फिर F10 में दाबता हूँ ये हमारा रिकॉर्डिंग स्टॉप हो जाता है। तो इस तरह से आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं बहुत सारे ऑप्शन दिया गए, गए हैं, तो आप लोग अनुसार आप लोग अपने की हॉट की रख सकते हैं। और मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पे देख सकते हैं एक एडवांस का भी ऑप्शन दिया गया है, यहाँ पे भी आप लोग बहुत ही अच्छे तरीके से और भी यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल रहे हैं। तो चलिए इससे आते हैं बैक और मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं एक ऑप्शन दिया गया ना ऐड करने का। जैसे आप लोग इस पर टैप करेंगे तो बहुत सारे यहाँ पे ऑप्शंस मिल जाएंगे। यहाँ पे देख सकते हैं audio input capture, audio output capture, browser, सब कुछ का ऑप्शंस दिया गया है। तो यहाँ पे एक ऑप्शन मैं आपको दिखा देता हूँ, जैसे कि वीडियो कैप्चर डिवाइस। ये जैसे मैं ये टैप करूँगा तो यहाँ पे देख सकते हैं ये हमारा ना ऐड हो जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं इस तरह से आप लोग लाइव स्ट्रीमिंग का भी ऑप्शन दिया गया है और Facecam video आप लोग बना के भी कर सकते हैं। वैसे मैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कि किस तरह से आप लोग अपना Facecam video बना सकते हैं, क्योंकि ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा लंबी हो जाएगी। तो फिलहाल इसे बैक करते हैं और ये वीडियो अच्छी लगेगी तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब तो कर ही दीजिएगा। और मैं आप सभी को बता देता हूँ, यदि आप लोग ऐसा कुछ चाहते हैं कि मतलब Screen Recording होने के साथ साथ ना आपका Facecam video भी रहे, तो आप लोग उससे OBS Studio से भी कर सकते हैं। यदि आप लोग नीचे कमेंट कीजिएगा तो मैं वो वीडियो भी आप लोगों के लिए बना दूंगा। यदि ये वीडियो आप लोगों के लिए यूजफुल होती है तो एक लाइक आप लोग जरूर करके चैनल को भी सब्सक्राइब करके ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा, ताकि हमारा नोटिफिकेशन मिलता रहे। और इसी तरह से आप लोग अपना प्यार बनाए रखिएगा और सपोर्ट भी करते रहिएगा। और आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो की टॉपिक भी चाहिए वो भी नीचे कमेंट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching bro.